नमक लोहा तेल और उड़द आदी का त्रिकुट सोट पीपल गोल मिर्च फल गंद और जल आदी का दान तथा ध्रत आदी द्रव्य पदार्थो और सुवन मोती आदी खटोर वस्तो का दान भी स्वर्ग लोक की प्राप्ति कराने वाला होता है। इसमें से नमक आदी का मान कम से कम एक प्रस्त एक सेर होना चाहिए और सुवन आदी का मान कम से कम एक पल। धन की सकरांती से युक्त पोशमास में उश्काल में शिव आदी समस्त देवताओं का पूजन समस्त सिध्यों की प्राप्ति कराने वाला होता है। इस पूजन में अगहनी के चावल से तयार कियेगे हविश्य का नवेद उत्तम बताया गया है। पोश मास में नाना प्रकार के अन्न का नवेद विशेस महत्व रखता है। मार्ग सीस में केवल अन्न का दान करने वाले मुनुश्य को ही संपून अभिश्ट फलो की प्राप्टी होती है। मार्ग सीस मास में अन्न का दान करने वाले मुनुश्य के सारे पाप नश्ट हो जाते है। तथा वह अभिष्ट सिद्धि आयोग धर्म वेद समयक ज्यान उत्म अनुष्ठान का फल इसलोक और परलोक में महन भोग अंत में सनातन योग मोक्ष तथा वेदान्त ज्यान की सिद्धि प्राप्त कर लेता है जो भोग की इच्छा रखने वाला है वहमनुष्य मार्ग देवताओं का पूजन करें और पोष्माश को पूजन से खाली ना जाने दें उश्काल में लेकर संगवकालत की पोष्माश में पूजन का विशेस महत्या जाप करें तक पश्कालत को सोने के समय के मंत्र का जाप करें। ऐसा करने बाला अभरहमन ज्यान पाकर श्रीर झूटने के बाद मोक्स प्राप्त कर लेता है। द्विजेतर नर नार्योकोत रिकाल स्नान और पंचाक्षर मंत्र के हिन्रंतर जाप से विशुद्ध ज्यान प्राप्त हो जाता है, इस्त मंत्रों द्वारा सदा जाप करने से बड़े बड़े पापों का नाश हो जाता है, सारा चराचर जगत बिंदू नाद रूप है, बिं बिंदू और नाद से युक्त सब कुछ शिव रूप है क्योंकि वही सब का आधार है आधार में ही अधे का समावेश है अत्वालय होता है यही सकली करण है इस सकली करण की स्थिति में ही स्रस्टी काल में जगत का प्रादुर भाव होता है इसमें संसय नहीं है शिवलिंग ब संकट से छुटकारा पाने के लिए शिवलिंग की पूजा करने चाहिए बिंदू रूपा देवी उमा माता और नाद सरूप भगवान शिव पिता इन माता पिता के पूजित होने के पर्मानंद की प्राप्ति होती है अता है पर्मानंद का लाभ लेने के लिए शिवलिंग का ही विशेस रूप से पूजन करना चाहिए देवी उमा जगत की माता और भगवान शिव जगत के पिता है जो इनकी सेवा करता है उस पुत्र पर इन दोनों माता पिता की कृपा नित्या अधिकादिक बढ़ती ही रहती है ये पूजक पर कृपा करके अपना आंतरिक पुरुष रूप है और भारवा शिवार अत्वा शक्ति प्रकर्टी कहलाती है अव्यक्त आंतरिक और अतिष्ठान आद रूप गर्भ को पुरुष कहते हैं और सुव्यक्त आंतरिक आदिष्ठान भूत गर्भ को पुरुष आदी गर्भ है वह प्रकर्टी रूप गर्भ क्युक्plicतिर प्रुष्ट। काल से ही जीर्ण छै भाव विकारों से युक्त होने लगता है इसलिए उसे जीव संग्यादी गई है जो जन्म लेता और विविद पाशो द्वारा तनाव बंधन में पढ़ता है उसका नाम जीव है जन्म और बंधन जीव शब्द का अर्थ ही है अता है जन्म मृत्य रूप शहर और शक्कर के साथ प्रतक प्रतक भी रखे इन सब को मिलाकर सम्मलित रूप से पंचामरत भी तयार कर ले इनके द्वारा शिवलिंग का अभीशेक एवं स्कान कराएं फिर गाएं के दूद और अन के मैल से नवैद तयार करके प्रणव मंत्र के उच्चारण पुर्व प्रतक उसे भगवान शिव को अर्पित करें संपून प्रनव को ध्वनी लिंग कहते हैं स्व्म भू लिंग नाद रूप होने के कारण नाद लिंग कहा गया है यंत्रिया अरगाबिंदू सुरूप होने के कारण बिंदू लिंग के रूप में विख्यात है उसे अचल रूप से प्रतिष्ट जो शिव लिंग है वह मकार स्वरूप है इसलिए मकार लिंग कहलाता है सवारी निकालने आदि के लिए चरलिंग होता है वह उकार स्वरूप होने के करण उकार लिंग कहा गया है तथा पूजा की दिख्षा देन वाले जो गुरु या आचारिया हैं उनका विग्रह आकार का पृतिक होने से आकार लिंग माना गया है। इस प्रकार आकार उकार मकार बिंदु नाद और ध्वनी के रूप में लिंग के छैबेर है। इन छैबो लिंगों की नित्य पूजा करने से साधत जीवन मुक्त हो जा उसके जाब की विधी एवं महिमा कारिय ब्रह्मा के लोकों से लेकर करन रुद्र के लोकों तक विचेचन करके कलातीत पंचावरण विशित्च शिव लोग के अनिर्वाचनियों वैभव का निरुपन तथा शिव भक्तों के सतकार की महता। दिशी बोले प्रभू, महाउ अग तपस्या के धनी हैं, आपने यह बड़ा सुंदर प्रश्र उपस्थित किया है, किन्तु उसका ठीक ठीक उत्तर महादेव जी जानते हैं, दूसरा कोई नहीं। यद्दपी भगवान शिवती कृपा से ही मैं इस विशे का वर्णन करूंगा, वे भगवान शिव हमारी और आप लोगों की रक्षा का भारी भार बारम बार स्वम ही ग्रहन करें। प्रे नाम का प्रकति से उत्पन संसार रूपी महासागर का प्रणव, इसे पार करने के लिए दूसरी नाव, इसलिए ओमकार को प्रणव की संग्या देते हैं। ओमकार अपने जाप करने वाले स अपने जाप करने वाले योगियों के तथा अपने मंत्र की पूजा करने वाले उपासक के समस्त कर्मों का नाश करने के लिए यह दिव्य नूतन ग्यान देता है इसलिए भी इसका नाम प्रणव है अत्वा उन मायारहित महिश्वर को भी नव अर्थात नूतन कहते हैं जो परमात्मा प्रकाष्ट रूप से नव अर्थात शुद्ध स्वरूप हैं इसलिए प्रणव कहलाते हैं प्रणव साधक को नव अर्थात नवीन शिव स्वरूप कर देता है इसलिए भी विद्वान पुरुष उसके प्रणव नाम से जानते हैं अत्वा प्रकाष्ट रूप से नव दिव्य प्रमात्मा ज्यान प्रकट करता है इसलिए वह प्रणव है प्रणव के दो भेद बताए गए हैं स्थूल और श सुक्ष्म है और पांचो अक्षर सुसपस्ट रूप से व्यक्त है वह स्थूल है जीवन मुक्त पुरुष के लिए सुक्सुन प्रणव के जाप का विधान है वही उसके लिए समस्थ साधनों का सार है यदि जीवन मुक्त के लिए साधन की आवशक्ता नहीं है क्योंकि व ध्रिस्टी में जब तक उसका शरीर रहता है, तब तक उसके द्वारा प्रणवजाप की सहज साधना स्वयता होती है, वह अपनी देह का विलह होने तक सुख्सुन प्रणवजप का जाप करता है, उसके आर्या भूत परमात्मा तट्व का अनुसंधान करता है, जब तक शरी योग की प्राप्ति होती है जिसने चटिस क्रोड मंत्र का जाप कर लिया हो उसे अवश्य ही योग प्राप्त हो जाता है शुक्ष्म प्रणव के हस्र और दिर्ग भेद से जो रूप जानने चाहिए आकार उकार मकार बिंदू नार शब्द काल और कला इससे युक्त जो प्र प्रणव कहते हैं आय शिव है और उशक्ति और मकार इन दोनों की एकता वहत्रितत्व रूप है ऐसा समझ कर हस्र प्रणव जाप करना चाहिए जो अपने समस्त पापो का अक्षय करना चाहते हैं उनके लिए इस हस्रो प्रणव का जाप अध्यंत आवश्यक्त है प्रत्वी जल तेल वायू और आकाश ये पांच भूत तथा शब्द सपस आदी इनके पांच विशय ये सब प्रकार मिलकर दस वस्त्वे मनुश्य को कामना के विशय देती हैं इनकी आशामन में लेकर जो कर्मों के अनुष्ठान में सलगन होते हैं वे दस प्रकार के प्रुष प्रावरत अत्वा प्रवर्ती मार्गी कहलाते हैं तथा जो निश्का मुभाव से शाश्त्र विहित कर्मों का अनुष्ठान करते हैं वे निवरत अत्वा निवरती प्रावरत पुरुष को हास्व प्रणव का हिजाप करना चाहिए और निवरत पुरुष को दिर्ग प्रणव का व्याव हात्यों तथा अन्यमंत्रों के आदी में इच्छानुसाल शब्द और कला से युक्त प्रणव का उच्चारन करना चाहिए वेद के आदि में और दोनों संग्याओं की उपासना की समय भी ओमकार का उच्चारन करना चाहिए प्रनव का नो करोड़ जाप करने से मुलश शुद्ध हो जाता है फिर नो करोड़ का जाप करने से वह प्रत्वी तत्व पर विजय पा लेता है पुनेह नो करोड़ जाप करके वह जल तत्व को जीत लेता है पुनेह नो करोड़ जाप से अगनी तत्व पर विजय पाता है तदंतर फिर नो करोड़ का जाप करके वह वायू तत्व पर विजय होता है फिर नो करोड के जाप से आकाश को अपने अधिकार में कर लेता है इसी परकार नो करोड का जाप करके वह करम शागंदरस, रूप, शपर्स और शब्द पर विजय पाता है इसके बाद फिर नो करोण का जाप करके अहंकार को विजीत लेता है इस तरह 108 करोण का जाप करके उतकरष्ट बोध को प्राप्त हुआ पुरुष शुद्योग का लाभ करता है शुद्योग से युक्त होने पर वह जीवन मुक्त हो जाता है इसमें संसय नहीं है सदा प्रणव का जाप और प्रणव रूपी शिव का ध्यान करते करते समाधी में स्थित हुए महायोगी पुरुष शाक्षात शिव ही है इसमें संस्या नहीं है पहले अपने शरीर में प्रणव के रिशी छंद और देवता आदी का न्यास करके तिरजाप आरंभ करना चाहिए आतारादी मात्र का वर्णों से युक्त प्रणव का अपने अंगों में न्यास करके मनुष्य रिशी हो जाता है मंत्रों के दसविद संस्कार मात्र कान यास्द था सड योश शोधन आदी के साथ संपून न्यायपल उसे प्राप्त हो जाते हैं प्रवत्ती था निवरत्पी से मिश्रित भाव वाले पुर्शों के लिए स्थूल प्रणव का जाप ही अभिश्ट सादक होता है क्रिया तप और जप के योग से शिव योगी तीन प्रकार के होते हैं जो क्रम शह क्रिया योगी तपो योगी और यप योगी कहलाते हैं जो धन आदी वैभव से पूजा समगरी का संचय करके, हाथ आदी अंगों से नमस्कार आदी क्रिया करते हुए इश्ट देव की पूजा में लगा रहता है, वह क्रिययोगी कहलाता है, पूजा में सलगन रहकर जो परिमीत भोजन करता, ब्रहमन इंद्रियों को जीत कर वश्म करता, और मन को वश्मे करके परद्रोह आदी से दूर रहता है, वह तप योगी कहलाता है, इन सभी सद्गुनों से युक्त होकर सदा शुद्भाव से रहता, तथा समस्त काम आदी दोशों से रहित हो, शांत शित से निर्द्र जाप्त किया करता है, उसे महात्मा जप योगी मानते हैं, जो मनुष्य सोला प्रिकार के उप्चारों से शिवयोगी महात्माओं की पूजा करता है, वह शुद्ध होकर सालों के आदी के करम से उत्रोकर उत्रश्ट मुत्री को गाप्त कर लेता है, विजों, अब मैं जप योगी का वर्णन करता हूँ, तुम सब धान दे कर सुनू, तपस्य करने के लिए जब का उपदेश किया गया है, क्योंकि वह जब तप करते करते अपनी आपको सर्वता शुद्ध निश्पाप कर लेता है, ब्रामनों, पहले नमै पद हो, उसके बाद चतुर्टी विशक्ती में शिव शब्द हो, तो पंचात मंत्र के आदी में ओमकार लगा कर ही, सदा उसका जाप करना चाहिए, गुरु के मुक से पंचाक्षर मंत्र का उपदेश पाकर, जहां सुक पुर्वक निवास किया जा सके, ऐसी उत्तम भूमी पर महीने के पुर्वपक्ष शुक्ल में, प्रतिपदा से आरंभ करके, क्रश इस दिन एक बार परिमीत भोजन करे, मौन रहे इंद्रियों को वश में रखे, अपने स्वामी एवं माता पिता की नित्य सेवा करे, इस नियम से रहकर जाप करने वाला पुरुष एक सहस्त्र जाप से ही शुद्ध हो जाता है, अन्यथा वहरिणी होता है, भगवान शिव गंगा जी तथा चंद्रमा की कला से शुषोवित है, उनकी बाई जांग पर आदी शक्ती मा भगवती उमा बैठी है, वहां खड़े हुए बड़े बड़े गण भगवान शिव की शोभा बढ़ा रहे हैं, महादेव जी अपने चार हाथों में मरंग मुद्रा टंक तथा और एवं अभय की मुद्राई धारण किये हुए हैं, इस प्रकार सब अनुग्राह करने वाले भगवान सदाशिव का बारंबार स्मर्ण करते हुए, ठद्य एवं सूर्या मंडल में पहले उनकी मानसिक पूजा करके, फिर पुर्वा भिमुक हो, पुर्वोक्त पंचाक्ष प्रवर्ण करें, उन दिनों साधक सदा शुद्र कर्म ही करें, और दुष्कर्मों से बचा रहे, जाप की समाप्ती के दिन क्रिश्रपक्स की चतुरदसी को प्रात कालनित्य कर्म करके शुद्ध एवं सुद्ध स्थान में शोस संतोस आदी नियों से युक्त हो, प्रवर्ण करें, उसे सामसदा शिव का स्वरूप समझे, इशान तत्पुरुस और अघोर वाम देवत धा सजोजात, इन पांचों के प्रतीक स्वरूप को ही स्वरूप को ही श्रेष्ट और शिव भक्त ब्रहामनों का वर्ण करके, तत्पश्यात पूजन सामगरी को एकत प्रत्रित करके भगवान शिव का पूजन आरंभ करें, विदी पुर्वक शिव की पूजा संपन करके होम आरंभ करें, अपने ग्रह सूत्र के अनुसार सुखांत कर्म करके, अर्थात परी समुहन उपलेपन, उल्लेखन, म्रद, उधारन और अभ्युक्षन, इन पांच भ कपिला गाएं के घी से जहरा एक सो अत्वा एक हजार आहूतिया स्वम ही दे, अर्थात विद्वान पुरुष शिव भक्त ब्रहामनों से एक सो आठ आहूतियां दिलवाई, होमवर्क समाप्त होने पर गुरु को दक्षिना के रूप में एक गाएं और बैल देना चाहिए इशान आदी के प्रकट्पी रूप जिन पांच ब्रहामनों का वरण किया गया हो, उनको इशान आदी का स्वरूप ही समझे, तथा आचार्य को सामसदा शिव का स्वरूप माने, इसी भावना के साथ उन सब के चरणधोय, उनके चरणों दक से अपने मस्तक को सीचे, ऐसा करने से वह सादक अगनित तिर्थों में तत्काल स्नान करने का फल प्राप्त कर लेता है, उन ब्रहामनों को भक्ती पुर्वक दशांश अन देकर, गुरुपत्नी को प्रशक्ती मान कर, उनका भी पूजन करे, इशान आदी करम से उन सभी ब्रहामनों का उत्तम अन से भुविस्तार के अनुसार दुद्राक्ष वस्त्र बड़ा और पुआ आदी अर्पित करे, तदंतर दिकपालों की बली देखकर, ब्रहामनों को भरपूर भोजन कराए, इसके बाद देवेश्वर शिव से प्रात्ना करके अपना जाप समाप करे, इस प्रकार को सिध्ध कर लेता है, फिर पांच लाख बार जाप करने से समस्त पापों का नाश हो जाता है, तदंतर पुन्य पांच लाख का जाप करने पर अतल से लेकर सत्य लोक तक, चोदाव भूनों पर क्रमश अधिकार प्राप्ध हो जाता है, यदि अनुष्ठान पूर्ण होने के पहले बीच में ही साधक की मुर्त्य हो जाए तो वह प्रलोक में उत्तम भोग के भोगने के पशाद पुनह प्रत्वी पर जन्म लेकर पंचाक्षर मंत्र के जाप का अनुष्ठान करता है समस्त लोकों का एश्वर्य पाने के पशाद वह मंत्र को सिद्ध करने वाला कुरुश यदि पुनह पांच लाख का जाप करे उसे श्री ब्रह्मा जी का समीप्य प्राप्त होता है पुने पांच लाख का जाप करने से सारुप्य नामक एश्वरिय प्राप्त होता है सो लाख जाप करने से वह शाक्षात भगवान ब्रह्मा के समान हो जाता है इस तरह कार्य अबराहा हिन ग्रभ का सानुज्य प्राप्ट करके वह उस ब्रह्मा का प्रला होने तक उस लोक में ये थेश्ट भोग भोगता है फिर दूसरे कल्ब का आरंब होने पर वह श्री ब्रह्मा जी का पुत्र होता है उसमें फिर तपस्या करके दिव्यतेज से प्रकाशित हो वह क्रमशय मुक्त हो जाता है प्रत्वी आधी कार्य स्वरूप भूदों पर पाताल से लेकर सत्यलोक परियंत श्री ब्रह्मा जी के चोदा हो लोक क्रमशय निर्मित हुए सत्य लोक के उपर क्ष्वा लोक तक जो चोदा हो भौन है वे भगवान विश्नु के लोक हैं क्ष्वा लोक के उपर सुची लोक परियंत 28 भौन स्थित हैं सुची लोक के अंतरगत कैलाश में प्राणियों का संघार करने वाले रुद्र देव विराजमान है सुची लोक से उपर आहिंसा लोक परियंत चप्पन भूनों की स्थिती है आहिंसा लोक का आश्रय लेकर जो ग्यान कैलाश नामक नगर शोभा पाता है उसमें कार्या भूत महिश्वर सबको अधरस्य करके रहते हैं आहिंसा लोक के अंत में काल चक्र की स्थिती है यहां तक महिश्वर के विराठ स्वरूप का वर्णन किया गया है वही तक लोकों का तिरोधान अत्वालय होता है उससे नीचे कर्मों का भोग और उससे उपर ज्यान का भोग उसके नीचे कर्म माया है और उसके उपर ज्यान म माय का अर्थ है लक्षमी कर्म भोग यात प्राफ्त होता है इसलिए माय अत्वा कर्म माय कहलाती है इसी तरह मा अर्थात लक्षमी से ग्यान भोग यात अर्थात प्राफ्त होता है इसलिए उसे माय या ज्यान माय कहा गया है उपयोक्त सीमा से निचे नश्वरभोग और उपर नित्यभोग उससे नीचे ही तिरोधान अथवालाय है, उपर नहीं वहां से नीचे ही कर्म माया पाशो द्वारा बंदन होता है, उपर बंदन का सदा आभाव है उससे नीचे ही जीव सकाम कर्मों का अनुसरन करते हुए विविन लोकों और योनियों में चकर काटते रहते हैं उससे उपर के लोकों में निश्काम कर्म का ही भोग बताया गया है बिंदू पूजा में तत्पर रहने वाले उपाशक वहाँ से नीचे के लोकों में ही गुमते हैं। उसके उपर जो निश्का मुभाव से शिवलिंग की पूजा करने वाले उपाशक हैं। वो एक मात्र शिव की ही उपासना में तत्पर रहते हैं। वे उससे उपर के लोकों में जाते हैं वहां से नीचे जीवन कोटी और उपर इश्वर कोटी नीचे संसारी जीव रहते हैं और उपर मुक्त पुरुष नीचे कर्म लोक है और उपर ज्यान लोक उपर मद और अहंकार का नाश करने वाली नुम्रता है वहां जन्मजनिति तिरोधान नहीं है उसका नि भोतिक पूजा करने वाले लोग उसके नीचे के लोगों में ही चकर काड़ते हैं, जो आध्याद्मिक उपासना करने वाले हैं, वे ही उससे उपर जाते हैं, जो सत्य अहिंसा आदी धर्मों से युक्त हो, भगवान शिव के पूजन में तत्पर रहते हों, वे काल चकर को पा भैश्वर लोग बताया गया है, उसके उपर व्रशव के आकार में धर्म की स्थिती है, वह ब्रह्मचारिया का मुर्तिमान रूप है, उसके सत्य सोच अहिंसा और दया की ये चार पाद है, वह शाक्षात शिव लोग के उपर खड़ा है, श्मा उसके सींग है, शम तान है, वह वेद ध्वनी रूपी शब्द से भी भुशित है, आस्तिक्ता उसके दोनों नेत्र है, विश्वास ही उसकी श्रेष्ट बुद्धी और मन है, क्रिया आदी धर्म रूपी जो व्रशव हैं, ये करण आदी में स्थित हैं, ऐसा जानना चाहिए, क्रिया रूप व्रशव भाकार धर्म काला तीत शिव आरुड होते हैं, भगवान ब्रह्मा, भगवान विश्णु और भगवान महिश्वर, जो अपनी अपनी आयू हैं, उसी को दिन कहते हैं, जहां धर्म रूपी व्रशव की श्थिती है, उससे उपर ना दिन है और ना रात, ना जन्म है और ना वहां फिर से कारण स्वरूप ब्रह्मा के कारण सत्य लोग परियंत 14 लोग की स्थित हैं, जो पाँच भोतिक गंद से आदी से परे हैं, उनकी सनातन स्थिती है, सुक्ष्म गंद ही उनका स्वरूप है, उनके उपर फिर कारण रूप भगवान विश्णु के 14 लोग और वहीं पांच आवर्णों से युक्त ज्ञानमै कैलाश है, जहां पांच मंडलों पांच प्रहिम्व कलाओं और आदी शक्ति से संयुक्त आदेलिंग प्रतिष्टित है। करते हैं वेश्वय आत्मा राम हैं और समाधी रूप आसन पर आसीन हो नित्य विराजमान रहते हैं कर्म धर्म एवं ध्यान आदी का अनुष्ठान करने से क्रमशय साधनपत में आगे बढ़ने पर उनका दर्शन साध्य होता है नित्य नमेक्तिक आदी कर्मों द्वारा देवताओं का यजन करने से भगवान शिव के समाराधनकारियों में मन लगता है क्रिया आधी जो शिवशंबंधी कर्म हैं उनके द्वारा शिवगान सिद्ध करें जिन्होंने शिवतत्व का शाक्षात कार कर लिया है अथ्वा जिन पर शिव की कृपादरस्टी पड़ चुकी है वे सब मुक्त ही हैं इसमें संस्या नहीं है स्वा आत्मा रूप से जो इस्थिती है वही मुक्ती है एक मात्र अपने आत्मा में रमणीया आनंद का अनुभव करना ही मुक्ती का स्वरूप है जो पुरिश क्रिया तप ज्ञान और ध्यान रूपी धर्मों में भली भाती स्थित है वे शिव का शाक्षात कार करके स्वा आत्माराम स्वरूप मौक्ष को भी प्राप्त कर लेता है। जैसे सूर्य देव अपनी किर्णों से अशुद्यों को दूर करते हैं। उसी प्रकार कृपा करने से उशल भगवान शिव अपने भक्त के अज्ञान को मिटा देते हैं। अज्ञान की निवरत्ती हो जाने पर शिव ज्ञान स्वय तह प्रकट हो जाता है। शिव ज्ञान से अपना विशुद्य स्वरूप स्व आत्माराम प्राप्त होता है। और आत्मारामत्व की समयक सिध्धी हो जाने पर मुनुष्य क्रत्य क्रत्य हो जाता है। इस तरह यहा भगवान नंदिश्वर के मुख से इस विशय को सुना था नंदिस्थान से परेजो स्यमवेद शिव वैभव है उनका अनुभव केवल भगवान शिव को ही है शाक शाक शिव लोक के उस वैभव का ग्यान सबको श्री शिव की कृपा से ही हो सकता है ऐसा आस्तिक पुर्शो क साधक को चाहिए की वह पांच लाख जाप करने के पशाद भगवान शिव की प्रसंदता के लिए महाविशेक एवं नवैद निवेदन करके शिव भक्तों का पूजन करें भक्त की पूजा से भगवान शिव बहुत प्रसंद होते हैं शिव और उनके भक्तों में कोई रूप ही है अता उनकी सेवा में तत्पर रहना चाहिए जो भगवान शिव के भक्त हैं वे लोग और वेद की सारी क्रियाओं को जानते हैं जो क्रमश है जितना जितना शिव मंत्र का जाप कर लेता है उसके शरीर को उतना उतना ही भगवान शिव का सामिप्य प्राप्त हो सादक स्वम शिव रूप होकर प्राशक्ति का पूजन करे। प्राशक्ति वेर तधा लिंग का चित्र बनाकर अथवा मिटी आदी से इसकी आकर्ति का निर्मान करके प्राण प्रतिष्टा पुर्वक निश्क पट भाव से इसका पूजन करे। शिव लिंग को शिव मानकर अपने को शक्ति स्वरूप समझकर शक्ति लिंग को देवी मानकर और अपने को शिव रूप समझकर शिव लिंग को नाद रूप तधा शक्ति को बिंद रूप मानकर प्रसपरसटे हुए शक्ति लिंग और शिव लिंग के प्रति उप प्रधान और प्रधान की भावना रखते हुए भगवान शिव और माशक्ति का पूजन करता है वहमूल रूप की भावना करने के कारण भगवान शिव का ही रूप है शिव भक्त भगवान शिव मंत्र रूप होने के कारण भगवान शिव के ही स्वरूप है जो सोला उपचारों से उन भगवान शिव बड़े प्रसन होते हैं पांच या दस सो पत्मिक शिव भक्तों को बुलाकर भोजन आदिक की द्वारा पत्मी सहित उनका सदेव समादर करें धन में देह में और मंत्र में भगवान शिव की भावना रखते हुए उन्हें भगवान शिव और मासक्ति का स्वर विचेचन शिव पूजा का उपदेश लिंग आदि में शिव पूजन का विधान भस्म के स्वरूप का निरुपन और महत्व भगवान शिव एवं गुरु शब्द की व्यतु उत्पत्ति तथा भगवान शिव के भस्म धारन का रहस्य रिशी बोले सरवग्यों में श्रे कर वर्णन करूंगा तुम लोग आदर पुर्वग सुनों जो परकरती आठ बंदनों से बंधा हुआ है वह जीव बध कहलाता है और जो उन आठों बंधनों से चुटा हुआ है उसे मुक्त कहते हैं प्रकरत्यादी को वश्मे कर लेना मौक्ष कहलाता है बंधन आगन्तुक है और मोक्स स्वतह सिद्ध है बद्ध जीव जब बंधन से मुक्त हो जाता है तब उसे मुक्त जीव कहते हैं प्रकरती बुद्धी तिर्गुणा आत्मक अहंकार और पांच तन्य मातराय इने ज्यानी पुरुष्ट प्रकाट याष्टक घटक मानते हैं प्रकर्ति आधी आठ तत्वों के समुह से देह की उत्पत्ती होती है, देह से कर्म उत्पन होता है और फिर कर्म से नूतन देह की उत्पत्ती होती है, इस प्रकार बारंबार जन्म और कर्म होते रहते हैं, शरीर को स्थूल शुक्ष्म और भेद के कारण से तीन प्रकार जान प्रदाने वाला शुक्ष्म शरीर इंद्रिया भोग प्रदान करने वाला कारण शरीर आनंद मैं की अनुभोती करने वाला कहा गया है जीव को उसके प्रारब्ध करमानुसार सुख दुख प्राप्त होते हैं वह अपने पुन्य कर्मों के फल्वसुरूप सुख और दुख अतह कर्म फास से बंदा हुआ जीव अपने त्रिविद शरीर से होने वाले शुबा शुब कर्मों द्वारा सदा चक्र की भाती बारंबार घुमाया जाता है इस चक्रवात भ्रवन की निव्रत्ति के लिए चक्र करता का सधवन एवं आराधना करनी चाहिए प्रकर्ति वो भगवान परमात्मा शिव है भगवान महेश्वर ही प्रकर्ति आदी महाचक्र के करता है क्योंकि वे प्रकर्ति से परे हैं जैसे बकायन नामक ब्रक्ष का थाला जल को पीता और उगलता है उसी प्रकार भगवान शिव प्रकर्ति आदी को अपने वश में करके उस पर उन्होंने सब को वश में कर लिया है, इस लिए वे भगवान शिव कहे गए हैं। भगवान शिव ही सरवग्य हैं परिपोन तथा निस्प्रह हैं सरवग्यता अत्रप्ति अनादी बोध स्वतंत्रता नित्य अलुप्त शक्ति से संयुक्त होना उनके भीतर अनन्त शक्तियों को धारण करके महेश्वर के इनचे प्रकार के मानसिक एश्वरी को केवल वेद जा अतहे भगवान शिव के अनुग्रह से ही प्रकर्ति आदी आठो तत्ववश में होते हैं भगवान शिव का क्रपा प्रसाद प्राप्त करने के लिए उन्हीं का पूजन करना चाहिए यदि कहें तो भगवान शिव ही परिपूर्ण है निस्प्रह हैं उनकी पूजा कैसे हो सकती है इसका उत्तर्य है कि भगवान शिव के ही उद्देश से उनकी प्रसंता के लिए किया हुआ सत्कर्म उनके क्रपा प्रसाद को प्राप्त कराने वाला होता है शिव लिंग में भगवान शिव की प्रतिमा में तथा शिव भक्त जनों में भगवान शिव की भावना कर के उनकी प्रसंता के लिए पूजा करनी चाहिए वह पूजन शरीर से मन से वानी से और धन से भी किया जा सकता है उस पूजा से महेश्वर शिव जो प्रकर्टी से परे हैं पूजक पर विशेश कृपा करते हैं और उनका यह कृपा प्रसाद सत्य होता है भगवान शिव की बंधन अपने वश में हो जाते हैं कर्म से लेकर प्रकर्ति प्रियंत सब कुछ जब वश में हो जाता है तब वह जीव मुक्त कहलाता है और स्वा आत्मा राम से विराजमान होता है परमेश्वर भगवान शिव की कृपा से जब कर्म जनित शरीर अध्याय सत्रह बंधन और मोक्ष का विचेचन शिव पूजा का उपदेश लिंग आदी में शिव पूजन का विधान भस्म के स्वरूप का निरुपन और महत्व भगवान शिव एवं गुरु शब्द की उत्पत्ती तथा भगवान शिव के भस्मधारन का रहस्य रिशी बोले सरवग्यों में स्रेष्ट महारिशी सूत जी बंधन और मोक्ष का स्वरूप क्या है यह हमें बताईए स्री सूत जी ने कहा महारिशियो मैं बंधन और मोक्ष का स्वरूप तथा मोक्ष के उपाय का वर्णन करूँगा तुम लोग आदर पुरवक सुनो जो प्रकरती आठ बंधनों से बंधा हुआ है वह जीव बद्ध कहलाता है और जो उन आठ बंधनों से छूटा हुआ है उ जीव जब बंधन से मुक्त हो जाता है तब उसे मुक्त जीव कहते हैं प्रकरती बुद्धी महत्व तिर्गुणा आत्मक अहंकार और पांच तन्यमात्राई इन्हे ज्यानी पुरुस प्रकत्य घष्टक मानते हैं प्रकरती आठी आत्वतत्वों के समोह से देह की उत्पत होती है इस प्रकार बारंबार जन्म और कर्म होते रहते हैं शरीर को स्थूल शुक्ष्म और कारण के भेद से तीन प्रकार से जानना चाहिए स्थूल शरीर जागरत अवस्था में विपार करने वाला शुक्ष्म सरीर जागरत और स्वपन अवस्थाओं में इंद्रियों भोग प्रदान करने वाला तथा कारण शरीर शुसुप्त अवस्था में आत्मनंद की अनुभोती करने वाला कहा गया है। जीव को उनके प्रारब्ध कर्मा अनुसार सुख दुख प्राप्त होते हैं। वह अपने पुण्यकर्मों के फल्स्वरूप और पाप कर्मों के फल्स्वरूप दुख का उपभोग करता है, अतहे कर्म पास से बंदा हुआ जीव, अपने त्रिविद शरीर से होने वाले शुबआ शुब शुब कर्मोंद्वारा, सदा चक्र की भाती बारम बार घुमाया इस चक्रवत भ्रमन की निवृत्टि के लिए चक्रक्रता का स्थवन एवं आराधन करना चाहिए प्रकर्ति आधी जो आठ यश्य बताए गए हैं उनका समुधाई ही महाचक्र है और जो प्रकर्ति से परे हैं वे परमात्माशिव हैं भगवान महेश्वर ही प्रकर्ति आदी महाचक्र के करता है क्योंकि वे प्रकर्ति से परे हैं जैसे बकायन नामगवरक्ष का थाला जल को पीता और उगाता है उसी प्रकार भगवान शिव प्रकर्ति आदी को अपने वश में करके उसके उपर शाषन करते हैं उन्होंने सबको वश्मे कर लिया है इसलिए वे शिव कहे गए हैं भगवान शिव ही सर्वग्य परिपूनत था निस्प्रह हैं सर्वग्यता क्रप्ति अनादी बोध स्वतंत्रता नित्य अलुप्त शक्ति से संयुक्त होना और उनके भीतर अनंत शक्तियों को धारण करना महिश्वर के इन छे प्रकार के मानसिक एश्वर्यों को केवल वेद जानता है पता है भगवान शिव के अनुग्रह से ही प्रकर्ति आदी आठो तत्व वश में होते हैं भगवान शिव का क्रपा प्रसाद प्राप्त करने के लिए उन्ही का पूजन करना चाहिए यदि कहें तो भगवान परिपून है निस्प्रह है उनकी पूजा कैसे हो सकती है तो इसका उतर यह है कि भगवान शिव के उदेशे से उनकी प्रसनता के लिए किया हुआ कर्म उनके क्रपा प्रसाद को प्राप्त कराने वाला होता है शिव लिंग में भगवान शिव की परतिमा में तथा शिव भक्त जनों में भगवान शिव की भावना करके उनकी प्रसनता के लिए पूजा करनी चाहिए वह पूजा शरीर से मन से वानी से और धन से भी किया जा सकता है उस पूजा से महेश्वर शिव जो प्रकर्ति से परे हैं पूजा कर्विशेश कृपा बरसाते हैं और उनका वह कृपा प्रसाद सत्य होता है भगवान शिव की कृपा से कर्म आदी सवी बंधन अपने वश में हो जाते हैं कर्म से लेकर प्रकर्ति परियंत सबकुछ जब वश में हो जाता है तब वह जीव मुक्त कहलाता है और उस वातमा राम रूप से विराजमान होता है परमेश्वर भगवान शिव की कृपा से जब कर्म जनित शरीर अपने वश में हो जाता है जब भगवान शिव के लोक में निवास का सुभाग्य प्राप्त होता है उसी को सालों के मुक्ति कहते हैं जब तन्यमात्राए वश में हो जाती है तब जीव जगदंबिका सहित शिव का सामिप्य प्राप्त कर लेता है यह सामिप्य मुक्ति है उनके आयुद आदी और क्रिया आदी सब कुछ भगवान शिव के समान हो जाती है भगवान का महाप्रसाद प्राप्त होने पर गुद्धी भी वश में हो जाती है बुद्धी प्रकर्टी का कारिया है उनका वश में होना स्रस्टी मुक्ती कहा गया है पुनेह भगवान का महान अनुगरह प्राप्त होने पर प्रकर्टी वश में हो जाएगी उस समय भगवान शिव का मानसिक एश्वरिय बिना यत्न के ही प्राप्त हो जाएगा सरवग्यता और त्रप्पी आदी जो शिव के इश्वरियं हैं उन्हें पाकर मुक्त पुरुष अपने आत्मा में ही विराजमान होता है वेद और शाश्त्रों में विश्वास रखने वाले विद्वान पुरुष इसी को सज्यू मुक्ती कहते हैं इस प्रकार लिंग आदी में भगवान शिव की पूजा करने से करमशय मुक्ती स्वैतह प्राप्त हो जाती है इसलिए शिव का करपप्रसाद प्राप्त करने के लिए तत्व संबंधिक्रिया आदी के द्वारा उन्ही का पूजन करना चाहिए शिवक्रिय शिवतप शिवमंत्र शिवजप और शिवग्यान और शिवध्यान के लिए सदा उत्रोकतर अभ्यास बढ़ाना चाहिए प्रतिदिन प्रात काल से रात को सोते समय तक और जन्म काल से लेकर मुर्त्यू परियंत सारा समय भगवान शिव के चिंतन में ही बिताना चाहिए सजो जाती मंतरों तथा नाना प्रकार के पुष्पों से जो भगवान शिव की पूजा करता है वह भगवान शिव को ही प्राप्त हो जाता है रिशी बोले उत्तम व्रत का पालन करने वाले महारिशी सूत जी लिंग आदी में भगवान शिव की पूजा का क्या विधान है यह हमें बताईए श्री सूत जी ने कहा विजो मैं लिंगों के क्रम का यथावत वर्नन कर रहा हूँ तुम सब लोग ध्यान पुरवक सुनो यह प्रणव ही समस्त अभिष्ट वस्त्वों को देने वाला प्रथम लिंग है उसे शोक्ष्म प्रणव रूप समझो शोक्ष्म लिंग निश्कल होत पंचाक्षर मंत्र को ही स्थोल लिंग कहते हैं उन दोनों प्रकार के लिंगों का पूजन तब कहलाता है दोनों ही लिंग शाक्षात मोक्ष देने वाले हैं पुरुश लिंग और प्रकरति लिंग लिंग के रूप में बहुत से लिंग हैं उन्होंने भगवान शिव ही वि दूसरा बिंदू लिंग और तीसरा पर्तिष्ट लिंग चोथा चर लिंग और पांचवा गुरू लिंग है। ग्यानी जन उन्हें स्वयम भू लिंग के रूप में जानते हैं। उस्वयम भू लिंग की पूजा से उपासक का ग्यान स्वयम ही बढ़ने लगता है। सोने चांदी आदी के पत्र पर भूमी पर अत्वा वेदी पर अपने हाथ से लिखित जो शुद्ध प्रणव मंत्र रूप लिंग है। उसमें तथा मंत्री लिंग का अलेखन करके उसे भगवान शिव की प्रतिष्टा और आवाहन करे। ऐसा बिंदुनमै लिंग स्थावर और जगम दोनों ही प्रकार का होता है। इसे भगवान शिव का दर्सन भावना मैही है। ऐसा निसंदेह कहा जा सकता है। जिसको जहां भगवान शंकर के प्रकट होने का विश्वास हो उसके लिए वहीं प्रकट होकर वे अविश्ट फल का प्रदान करते हैं। अपने हाथ से लिखे हुई यंत्र में अत्वा कृतिम स्थावर आदी में भगवान शिव का आवाहन करके सोलह उप्चारों से उनकी पूजा करें। ऐसा करने से साधक स्वम ही एश्वर्य को उप्राप्त कर लेता है और इस साधना के अभ्यास से उनको ज्ञान भी होता है। देवताओं और रिशियों ने आत्म सिध्धी के लिए अपने हाथ से वैदिक मंत्रों के उचारण पुर्वक शुद्ध मंडल में शुद्ध भावना द्वारा जिस उत्तम शिवलिंग की स्थापना की है उसे पोरुष लिंग कहते हैं तथा वही प्रतिष्द लिंग भी क रहा गया है लिंग की पूजा करने से सदा पोरुष एश्वर्य की प्राप्ति होती है महान ब्रहमन और महाधनी राजा किसी कारीगर से शिवलिंग का निर्मान कराकर जो मंत्र पुर्वक उसकी स्थापना करते हैं उसके द्वारा स्थापित हुआ वह लिंग भी प्रतिष कहते हैं तथा जो दुर्बल और अनित्य होता है वह प्राकरत कहलाता है